शड्यंत्रों के कारण आज जेल के अंदर हैं उन्होंने अपने-अपने मंत्री पत से इस्तिफा दिया है और यह पूरे हिंदुस्तान के लिए बहुत दुर्भाग्य की बात है कि वो दो मंत्री जो अपने काम के लिए जाने जाते थे और सिर्फ दिल्ली में नहीं, पूरे हिंदुस्तान में नहीं, पूरी दुनिया में अपने काम के लिए जाने वाले, जाने जाने वाले मंत्री श्री सतेंद्र जैन, श्री मनीश शोदिया जी, इन दोलों के पीछे पढ़के केंद्र सरकार ने जूटे, फर्जी, नकली, मुकदमों में फसाया है, और ये संदेश पूरी दुनिया में जा रहा है आज, कि सबसे जादा काम करने वाले मंत्रियों के पीछे, देश्की केंद सरकार पड़ी हुई है, यह कोई अच्छे संकेत नहीं है, यह के जूटे हैं, फर्जी हैं, हमारे दोरों मंत्री, पूरी इमानदारी से, अपना पूरा जीवन जो है, समर्पढ कर रहे हैं, इस समाज के लिए, दिल्ली के लिए, अपने देश के लिए, और आज उनका इस्त है, उन दोलों ने अपना अपना इस्तीफा मुख्यमंत्री जी को दिया है, क्योंकि दिल्ली में छोटी कैबिनेट है, मुख्यमंत्री जी और उनके साथ 6 मंत्री, मंत्री परिशद्र में होते हैं, और सत्यंदर जैंजी और मनीश शिषोद्या जी के पास सब लोग जानते ह जादा तर जो एहम मंत्राले थे पॉर्टफोलियो थे डिपार्टमेंट्स थे वह इन दो हमारे सीनियर मिनिस्टर्स की पास थे तो इनके इनकी एपसेंस में दिल्ली वालों का काम जो है वो प्रभावित ना हो दिल्ली का काम ना रुके दिल्ली वालों को कोई परिशानी ना हो इसलिए इन्होंने इस्तीफे दिये हैं इनकी जगे दो नए मंत्री जल्द बनाए जाएंगे